हरे कृष्णा, राधे राधे। श्री पुरूषोत्तम मास महात्म्य उन्नीसवां अध्याय। श्री सूत जी बोले, श्री नारद जी को इस प्रकार कथा सुनाते हुए श्री नारायण जी मधुर वाणी में बोले, महात्मा शुकदेव ने जब इस प्रकार भगवान की प्रार्थना की तब भक्तवत्सल हरि बोले, हे द्विजराज, तुमने जैसा तप किया है वैसा और कोई नहीं कर सकता है, किंतु तुम यह नहीं जानते कि मैं किससे प्रसन्न होता हूँ। यह मेरा परम प्रिय पुरूषोत्तम मास है। तुम दोनों ने शोक में डूबे रहने पर भी इसका सेवन किया है। हे तपोनिधे, इस मास में एक दिन का भी जो धर्म पूर्वक सेवन करते हैं उसके अनेकों अनेक पाप भस्म हो जाते हैं। तुमने तो महीने भर निराहार रहे हो, अकाल वर्षा में तीनों काल में स्नान किया है, स्नान भी आकाश के पवित्र जल से, महीने भर का उपवास किया है। शोक में होने के कारण चेतना नष्ट होने से तुम पुरूषोत्तम मास को जान भी ना सके और बिना जाने ही उसका नियम पालन कर दिया। तुम्हारे इस साधन का प्रमाण कौन जान सकता है? हे तपोधन, पुरूषोत्तम मास सब लोकों में आता है, पर धरती पर ही इसका पूजन फलदायी होता है। हे वत्स, धन्य हो जो तुमने इस माह में कठोर तप किया। मनुष्य जन्म पाकर भी जो पुरूषोत्तम मास का सेवन नहीं करते हैं वह जन्म जन्म दरिद्र रहते हैं। इसीलिए मेरे प्रिय इस मास का प्रयत्न पूर्वक सेवन करना चाहिए। श्री नारायण जी बोले, इस प्रकार कहकर हे मुनि जी, श्री गरुड़ जी पर चढ़कर श्री हरि भगवान वैकुंठ को चले गए। ब्राह्मण सुदेव पुरूषोत्तम मास की सेवा से मृत पुत्र शुकदेव को जीवित देखकर स्त्री सहित बड़ा प्रसन्न हुआ। बिना जाने मुझसे इसका सेवन हुआ है, यही मेरा धर्म सफल हुआ है, इसी से मेरा मरा पुत्र जीवित हो गया। इस तरह का दूसरा कोई मास नहीं, ना कभी पहले देखा था। इस प्रकार के आश्चर्य कर वह उसी पुरूषोत्तम मास की पूजा व्रत आदि करने लगे। पुत्र प्राप्त कर ब्राह्मण स्त्री सहित आनंद से रहने लगा। पुत्र भी माता पिता को सत्कार द्वारा प्रसन्न करने लगा। उस मास का पूजन और भगवान की स्तुति आदर पूर्वक करने लगा। सब दुखों के नाशक पुरूषोत्तम मास के नियमानुसार अपनी स्त्री के साथ जप हवन आदि करने लगा। उसी से श्री हरि का भी पूजन होने लगा। इस प्रकार धर्म में लगा वह ब्राह्मण स्त्री सहित अनेकों सुखों को भोग कर एक हजार वर्ष बाद परमलोक को गया। पत्नी सहित वहां सुख भोग कर तुम इस जन्म में राजा दृढ़ धनवा हुए हो एवं पुरूषोत्तम मास की सेवा करने से तुम्हें रिद्धियां प्राप्त हुई हैं। हे राजन, तुम्हारी रानी वही पतिव्रता गौतमी है।
राजन, तुमने जो चरित्र पूछा वह हमने सुना दिया है। हे भूपाल, पूर्व जन्म में तुम्हारे शुक पुत्र जिसे श्री हरि ने जीवित किया था, वे शुकदेव नाम से प्रसिद्ध होकर बारह हजार वर्ष पृथ्वी पर सुख भोग कर वैकुंठ गए। उन्होंने वन में तालाब के किनारे बड़ के पेड़ पर बैठकर तुमको पूर्व जन्म के पिता के नाते उपदेश दिया। उन्होंने विचारा कि यही मेरे हित चिंतक प्रत्यक्ष देवता हैं। ऐसा विचार कर तोते के रूप में हे राजन तुम्हें उपदेश दिया। हे महाराज, अब मैं पाप नाशनी सरयू पर जाऊंगा। श्री नारायण बोले, इस तरह परम यशस्वी महाराज दृढ़धन्वा के पूर्व जन्म का हाल कहकर जब महात्मा चले, तब पुण्यात्मा राजा बोला। श्री पुरुषोत्तम मास महात्म्य उन्नीसवां अध्याय समाप्त। हरे कृष्णा, राधे राधे।